Hello friends, कक्षा 9 विज्ञान विषय के तीसरे अध्याय परमाणु एवं अणु के सेकंड पार्ट में आप सबका स्वागत है। इसके प्रथम भाग में हमने लगभग आधे चैप्टर की अच्छे से व्याख्या पढ़ ली थी, तो अगर आपने वो क्लास नहीं देखी है तो उसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप पहले उस क्लास को देख लें ताकि इस क्लास को समझने में आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो। तो क्लास शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को फोड़ दें। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला टॉपिक है वो है रासायनिक सूत्र लिखना। तो पहले रासायनिक सूत्र क्या होता है उसके बारे में जानेंगे। तो किसी यौगिक का रासायनिक सूत्र उसके संगठक का प्रतीकात्मक निरूपण होता है। इसके कहने का मतलब क्या है कि जब भी हम किसी यौगिक का रासायनिक सूत्र लिखते हैं तो वो हमें यह जानकारी बताता है कि वो यौगिक किन किन घटकों से मिलकर बना हुआ है। जैसे मैं बात करूं जल की, तो जल का सूत्र क्या होता है, H2O। ये क्या है, जल का रासायनिक सूत्र। इससे हमें क्या जानकारी मिलती है कि इसके घटक कौन कौन से हैं, एक हाइड्रोजन है और एक ऑक्सीजन है। तो किसी भी यौगिक के रासायनिक सूत्र से हमें उसके घटकों की क्या होती है, जानकारी प्राप्त होती है। इसके लिए हमें तत्वों के प्रतीकों और उनकी संयोजन क्षमताएं ज्ञात होनी चाहिए। यानी कि अगर हमें किसी यौगिक का रासायनिक सूत्र लिखना है तो पहले तो हमें उन तत्वों के प्रतीक पता होने चाहिए और दूसरी उनकी संयोजन क्षमता पता होनी चाहिए। अब प्रतीक का मतलब क्या है, जैसे हाइड्रोजन का प्रतीक H है, ऑक्सीजन का प्रतीक क्या है, O है। ठीक इसी तरह उनकी संयोजन क्षमता भी हमें पता होनी चाहिए। अब संयोजन क्षमता क्या होती है वो देखें तो संयोजन क्षमता को संयोजकता भी कहते हैं। तो किसी तत्व की संयोजन शक्ति अथवा क्षमता उस तत्व की क्या कहलाती है, संयोजकता कहलाती है। मतलब कि एक तत्व किसी दूसरे तत्व के साथ किस प्रकार जुड़ेगा, कितने परमाणु आदान प्रदान करके वो एक दूसरे के साथ जुड़ेगा, वही उसकी क्या कहलाती है, संयोजन क्षमता कहलाती है। जैसे यहाँ पर देखो, ऑक्सीजन के साथ हाइड्रोजन जुड़ा है तो हाइड्रोजन के दो परमाणु ऑक्सीजन के एक परमाणु के साथ जुड़े हैं, तो यहाँ पर हाइड्रोजन की संयोजकता कितनी हो जाएगी, दो, और ऑक्सीजन की संयोजकता कितनी होगी, एक, क्योंकि यहाँ पर हाइड्रोजन के दो परमाणु है और ऑक्सीजन का एक परमाणु है। तो यानी कि कोई तत्व किसी दूसरे तत्व के साथ कितने परमाणुओं की साझेदारी करके जुड़ रहा है वही कहलाती है उसकी संयोजकता। किसी एक तत्व के परमाणु दूसरे तत्व के परमाणुओं के साथ किस प्रकार से संयुक्त होकर एक रासायनिक यौगिक का निर्माण करते हैं, इसको ज्ञात करने के लिए संयोजकता का उपयोग हम करते हैं।
जैसे यहाँ पर आपके सामने कुछ आयन दिए गए हैं और उनकी संयोजकता दी हुई है। अब ये आपको थोड़े याद करने हैं, हालांकि जैसे जैसे हम आगे पढ़ेंगे वैसे वैसे आपको ये याद होते जाएंगे, लेकिन फिर भी आपको एक दो बार रिवाइज करना है ताकि आपको थोड़े बहुत याद हो जाए, तो फिर रासायनिक यौगिकों के जो सूत्र है वो सूत्र लिखते समय आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो। जैसे हम बात करें सोडियम की, तो सोडियम, सोडियम का संकेत क्या है? Na प्लस। यहाँ पर क्या है? ये आयन है। कौन सा आयन है? धनात्मक आयन। और आयन क्या होता है, हमने पिछली क्लास में पूरा पढ़ा था, आयन कैसे बनते हैं, ऋण आयन कब लगता है, धनायन कब लगता है। तो इसको अगर आपको अच्छे से समझना है तो आप पिछली क्लास जरूर देखें। तो इसकी तरह हम बात करें पोटेशियम की, तो पोटेशियम की संयोजकता भी कितनी है? Plus one. सिल्वर की संयोजकता कितनी है? सिल्वर की संयोजकता है प्लस वन, ठीक है। कॉपर की भी कितनी है? Plus one. फिर हम बात करें मैग्नीशियम की, तो मैग्नीशियम की कितनी है? टू प्लस। यानी कि अगर मैग्नीशियम किसी दूसरे के साथ संयोग करना चाहता है तो फिर मैग्नीशियम क्या करेगा, अपने दो परमाणु या दो इलेक्ट्रॉन किसी को दान कर सकता है, ठीक है। इस कारण से इसके ऊपर क्या लगा है? Two plus. फिर कैल्शियम, कैल्शियम की संयोजकता भी कितनी है? Two A plus. Zinc, zinc का प्रतीक क्या है? जेड एन, और इसकी संयोजकता कितनी है? Two plus. आयरन, आयरन की कितनी है? आयरन की संयोजकता भी टू प्लस है। कॉपर, कॉपर का प्रतीक सी यू है और संयोजकता कितनी है? दो है। एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम का प्रतीक क्या है? ए एल, और संयोजकता कितनी है? Plus three. आयरन, आयरन देखो, आयरन दो रूपों में पाया जाता है, कहीं कहीं ये प्लस टू की संयोजकता भी दर्शाता है, कहीं कहीं ये प्लस थ्री की संयोजकता भी प्रदर्शित करता है, तो ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। फिर हम बात करें और धात्विक तत्व जैसे हाइड्रोजन, तो हाइड्रोजन की संयोजकता कितनी है? Plus one. हाइड्राइड, तो हाइड्राइड का प्रतीक क्या है? एच, लेकिन इसकी संयोजकता क्या है? माइनस। फिर क्लोराइड, तो क्लोराइड का प्रतीक क्या है? सी एल, और इसकी संयोजकता कितनी होगी? Minus one. ब्रोमाइड की माइनस वन, आयोडाइड की माइनस वन, ऑक्साइड की टू माइनस, सल्फाइड की भी टू माइनस, नाइट्राइड की थ्री माइनस। इसी तरह कुछ बहुपरमाणुक आयन है। बहुपरमाणुक आयन का मतलब है जिनमें दो या दो से अधिक प्रकार के परमाणु मिले हुए हैं। जैसे मैं बात करूं अमोनियम की, तो अमोनियम की कितनी है? एन एच फोर प्लस, यानी कि प्लस वन है, ठीक है। यहाँ पर दो अलग अलग परमाणु है, एक नाइट्रोजन के और एक हाइड्रोजन के, इसी कारण इसको क्या कहेंगे? बहुपरमाणुक आयन कहेंगे। फिर हम बात करें हाइड्रोक्साइड आयन की, तो कितनी होगी? ओ एच माइनस, यानी माइनस वन। फिर नाइट्रेट आयन की कितनी होगी? तो minus one, N O three minus. Hydrogen carbonate की, तो इसका प्रतीक क्या है? एच सी ओ थ्री, और इसकी संयोजकता कितनी होगी? Minus one.
कार्बोनेट की कितनी होगी? टू माइनस, सल्फाइड की टू माइनस, सल्फेट, देखो यहाँ पर सल्फाइड को एस ओ थ्री से लिखते हैं और सल्फेट को किससे लिखते हैं? एस ओ फोर से। हालांकि दोनों की संयोजकता कितनी है? टू माइनस की। फिर हम बात करें फॉस्फेट की, तो फॉस्फेट को P O O, P O four से दर्शाते हैं और इसकी संयोजकता कितनी है? माइनस थ्री। तो ये आपको थोड़ी सारणी याद रखनी है ताकि आगे चैप्टर को समझने में आपको कोई दिक्कत ना हो। आगे हम बात कर रहे हैं रासायनिक सूत्र लिखने के लिए आवश्यक नियम, कि जब हम किसी तत्व के लिए रासायनिक सूत्र लिखते हैं तो हमें किन किन नियमों का पालन करना होता है। तो सबसे पहला नियम है आयन की संयोजकता अथवा आवेश संतुलित होना चाहिए। यानी कि एक यौगिक में जो जो आयन मौजूद है उन आयन की संयोजकता अथवा आवेश आपस में कैसा होना चाहिए? संतुलित होना चाहिए। यानी कि यौगिक का जो कुल परि-, कुल आवेश है वो सदैव कैसा होगा? शून्य होगा। जैसे हमारे पास ये एन ए प्लस है, तो इसके साथ जो दूसरा वाला तत्व जुड़ेगा वो हमेशा क्या होगा? वो हमेशा माइनस वन वाली संयोजकता होगी। यहाँ पर देखो प्लस वन है तो इसको संतुलित करने के लिए कौन सा होगा? माइनस वन। इसी तरह अगर मैं बात करूँ किसी दूसरे की, जैसे एच टू, तो यहाँ पर हाइड्रोजन की कितनी होती है? प्लस वन। अब यहाँ पर हाइड्रोजन के दो परमाणु है, मतलब संयोजकता कितनी होगी? प्लस का टू, टू प्लस होगी। अब इसके साथ वही तत्व जुड़ेगा जिसकी संयोजकता कितनी होगी? टू माइनस। तो देखो टू प्लस और टू माइनस क्या हो जाएगा? जीरो, यानी कि ये कैसा हो जाएगा? उदासीन हो जाएगा। कब? जब जल बनेगा। तो जब भी हम किसी के लिए रासायनिक सूत्र लिखते हैं तो उसमें आयन की संयोजकता अथवा आवेश कैसे होने चाहिए? संतुलित होने चाहिए। मतलब जितने प्लस है उतने के उतने माइनस आवेश होना जरूरी है। अगला बिंदु है, जब एक यौगिक किसी धातु एवं अधातु के संयोग से निर्मित होता है तो धातु के नाम अथवा उनके प्रतीक को रासायनिक सूत्र में पहले लिखते हैं। यानी जब किसी यौगिक में अगर धातु और अधातु आपस में जुड़कर एक यौगिक बना रहे हैं तो सूत्र लिखते समय हम हमेशा धातु के नाम और प्रतीक को पहले लिखेंगे। जैसे हम बात करो कैल्शियम ऑक्साइड की, तो यहाँ पर कैल्शियम क्या है? धातु है, और ऑक्साइड क्या है? ये ऑक्साइड एक प्रकार की अधातु है। तो यहाँ पर कैल्शियम को देखो पहले लिखा गया है। फिर हम बात करें सोडियम क्लोराइड की, तो देखो यहाँ पर सोडियम को पहले लिखा गया है क्योंकि सोडियम क्या है? धातु है। फिर आयरन सल्फाइड की, तो इसमें आयरन को पहले लिखा गया है क्योंकि आयरन क्या है? धातु है। तो ये आपको हमेशा ध्यान रखना है कि धातु के प्रतीक अथवा सूत्र को क्या लिखा जाएगा? सबसे पहले लिखा जाएगा। अगला नियम है, बहुपरमाणुक आयनों द्वारा निर्मित यौगिकों में आयन को पहले कोष्टक में रखते हैं, तत्पश्चात अनुपातों को दर्शाने वाली संख्या को लिखते हैं। जैसे यहाँ पर देखो बहुपरमाणुक आयन है, तो यहाँ पर देखो कैल्शियम है और यहाँ पर हाइड्रोक्साइड है, तो यहाँ पर हाइड्रोक्साइड के दो आयन है, इस वजह से हम क्या लिखेंगे, ओ एच को ब्रैकेट में बंद करेंगे और टू, क्योंकि देखो इसको हम ऐसे नहीं लिख सकते सी ए ओ एच टू, क्योंकि जब हम इसको ऐसे लिखेंगे इसका मतलब है कैल्शियम का एक परमाणु है, ऑक्सीजन का भी एक परमाणु है और हाइड्रोजन के कितने हैं, दो परमाणु। लेकिन इस वजह से ये क्या हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर ऑक्सीजन के परमाणु कितने हैं, दो है, क्योंकि ओ एच हमेशा साथ में रहता है। ठीक है, इस वजह से इस हाइड्रोक्साइड आयन के दो परमाणु है, इस वजह से इस तरह हम नहीं लिख सकते। ठीक इसी तरह N H four two S O four, तो यहाँ पर देखो इस एन एन एच फोर के कितने हैं, टू परमाणु है, इसका मतलब यहाँ पर सोडियम दो है और सॉरी नाइट्रोजन दो है और हाइड्रोजन कितने हैं, आठ है। इस वजह से हम इसको खुला ब्रैकेट के बाहर नहीं लिख पाएंगे, इस वजह से एन एच फोर को हम किसमें लिखा है, ब्रैकेट में, और फिर हमने किसको लिखा है, एस ओ फोर को। तो ये आपको हमेशा ध्यान रखना है कि जब हम एक बहुपरमाणु का आयन का सूत्र लिखेंगे तो उस स्थिति में आयन को किसमें रखेंगे, कोष्टक में। अगला हमारा टॉपिक है वो है सरल यौगिकों के सूत्र। अब हम सूत्र लिखना शुरू करते हैं। तो देखें, दो भिन्न भिन्न तत्वों से निर्मित सरलतम यौगिकों को द्विअंगी यौगिक कहते हैं। यानी कि ऐसे यौगिक जो दो भिन्न भिन्न तत्वों से निर्मित होते हैं, ऐसे यौगिकों को हम द्विअंगी यौगिक कहते हैं, क्योंकि इसमें दो अलग अलग तत्व है, यानी दो अंग मिलके एक यौगिक बना है। इसी कारण हम ऐसे यौगिक को क्या कहेंगे, द्विअंगी यौगिक। जैसे एच टू ओ, तो यहाँ पर दो तत्व है, एक हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन, इस वजह से इस प्रकार के यौगिक को हम क्या कहेंगे, द्विअंगी यौगिक। दूसरा बिंदु है, आणविक यौगिकों के रासायनिक सूत्र लिखते समय हम पहले संगठक तत्वों के प्रतीक लिखते हैं और फिर उनकी क्या लिखते हैं, संयोजकता लिखते हैं। जब भी हम रासायनिक सूत्र लिखेंगे तो सबसे पहले हम उस यौगिक के जो संगठक है, जो घटक है, उन घटक तत्वों के पहले प्रतीक लिखेंगे और उनके बाद उनकी हम क्या लिखेंगे, संयोजकता लिखेंगे। दूसरा, आगे हम क्या करेंगे, संयोजित परमाणुओं की संयोजकता को क्रॉस करके अणुसूत्र लिखते हैं। फिर संयोजकता लिखने के बाद उनकी संयोजकता को हम कैसे करेंगे, क्रॉस में मिला देंगे और क्रॉस में मिलाने के बाद हम उसका अणुसूत्र लिख देंगे। चलिए हम उदाहरण के जरिए समझते हैं। जो सबसे पहला हम उदाहरण ले रहे हैं वो हमारे पास है हाइड्रोजन क्लोराइड का सूत्र। किसका? हाइड्रोजन क्लोराइड का सूत्र। अब देखो हाइड्रोजन क्लोराइड का सूत्र क्या होता है, एच सी एल। अब देखो कैसे बना, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन को किससे दर्शाते हैं, एच से। फिर क्लोराइड, क्लोराइड को किससे दर्शाते हैं, सी एल से। ठीक है, तो सबसे पहले हमने तत्वों के प्रतीक लिख लिए। यहाँ पर हमने हाइड्रोजन को लिख दिया और यहाँ पर हमने किसको लिख दिया, क्लोराइड को लिख दिया। ठीक है, फिर यहाँ पर हमने नीचे क्या लिख दी, उनकी संयोजकता। हाइड्रोजन की संयोजकता कितनी होती है, एक।
ठीक है, प्लस वन होती है। और क्लोरीन की कितनी होती है? क्लोरीन की होती है माइनस वन। अगर आप चाहें तो प्लस माइनस आगे लगा सकते हैं। यहाँ पर प्लस वन है और यहाँ पर क्या है? माइनस वन। तो देखो फिर हम क्या करेंगे, इस संयोजकता को इसके साथ गुणा कर देंगे और इस संयोजकता को इसके साथ गुणा कर देंगे। तो देखो H क्या होता है, H प्लस होता है, और जब ये माइनस एक को ग्रहण कर लेगा तो ये क्या बन जाएगा, ये H बन जाएगा। और जब क्लोरीन क्या होता है, क्लोरीन माइनस होता है, और जब ये प्लस के एक इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर लेगा तो ये क्या हो जाएगा, ये क्लोरीन बन जाएगा। तो फिर यहाँ पर इन दोनों की संयोजकता क्या हो जाएगी, संतुलित हो जाएगी, क्योंकि देखो ये प्लस वन था और इसकी कितनी है, माइनस वन, तो प्लस वन और माइनस वन क्या हो जाएगा, जीरो। यानी कि जो यौगिक हमारे पास बनेगा उसकी संयोजकता कितनी होगी, जीरो, यानी उदासीन होगा। यानी कि हमारा सूत्र क्या हो जाएगा, एस सी एल, क्योंकि दोनों के हम कितने कितने परमाणु ले रहे हैं, एक एक परमाणु ही ले रहे हैं। आया समझ में? चलिए दूसरे सूत्र की ओर बढ़ते हैं, वो है हाइड्रोजन सल्फाइड। तो हाइड्रोजन को किससे दर्शाते हैं, H से, सल्फाइड को S से। तो हमने हाइड्रोजन के लिए प्रतीक क्या लिख दिया, H, सल्फाइड के लिए क्या लिख दिया, S। अब देखो हाइड्रोजन की संयोजकता कितनी होती है, प्लस वन, सल्फाइड की कितनी होती है, सल्फर की माइनस टू। अब देखो तो अगर आप ये प्लस माइनस याद नहीं रखोगे, केवल आपको संयोजकता याद है तो भी आपका काम बन जाएगा, लेकिन अगर आपको निशान सहित याद है तो काफी अच्छा रहेगा। तो फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पर क्रॉस में गुणा कर देंगे। तो हाइड्रोजन को कितने लेंगे, हाइड्रोजन के दो परमाणु लेंगे और सल्फर का कितने लेंगे, एक। तो सूत्र क्या बन जाएगा, एच टू एस। आया समझ में? सूत्र क्या बन जाएगा, एच टू एस। अगर इसी तरह मैं और उदाहरण की बात करूं, जैसे मैं बात करूं M G C L two magnesium chloride की, तो प्रतीक हम क्या लिखेंगे, M G magnesium all chloride. फिर संयोजकता कितनी लिखेंगे, तो मैग्नीशियम की संयोजकता कितनी होती है, प्लस वन, ठीक है, और, और क्लोरीन की कितनी होती है, सॉरी मैग्नीशियम की कितनी होती है, प्लस टू, ठीक है, गलती होगी। और क्लोरीन की कितनी होती है, क्लोरीन की होती है माइनस वन, तो आपको केवल वन लिखना है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसको क्रॉस में गुणा कर देंगे, इसका इधर गुणा कर देंगे और इसको इधर लिख देंगे। तो एम जी कितना है, one, M G one, chlorine कितने हैं, दो, तो सी एल टू, ये सूत्र बन गया इसका। तो उम्मीद करता हूं ये सूत्र आपको समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं हम, बहुपरमाणुक आयनों के आयनों वाले यौगिक। अभी हमने कौन से देखे थे, सरल यौगिकों के सूत्र। आगे हम देख रहे हैं बहुपरमाणुक आयनों वाले यौगिक। जैसे हम बात कर रहे हैं सोडियम नाइट्रेट की, तो सबसे पहले हम प्रतीक लिखेंगे। तो सोडियम का प्रतीक क्या होगा, एन ए। फिर बात करें नाइट्रेट का, तो नाइट्रेट का प्रतीक क्या होता है, एन ओ थ्री।
सोडियम की संयोजकता कितनी होती है? प्लस वन आवेश, और NO3 का कितना होता है? माइनस वन। तो यहाँ पर देखो एक प्लस वन है, एक माइनस वन है, एक दूसरे को उदासीन कर देंगे तो फिर इन दोनों का हम क्रॉस में क्या करेंगे? गुणा। तो Na एक हो जाएगा और NO3 का परमाणु भी कितना हो जाएगा? वन हो जाएगा। तो NaNO3 ये आपका क्या बन जाएगा? इसका सूत्र बन जाएगा। आगे हम बात कर रहे हैं वो है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। अब देखो कैल्शियम और हाइड्रोक्साइड, तो कैल्शियम को किससे लिखते हैं? CaC। Hydroxide को किससे लिखते हैं? OH से। अब देखो कैल्शियम की संयोजकता कितनी है या आवेश कितना है? टू प्लस। हाइड्रोक्साइड का कितना है? माइनस वन या वन माइनस। अब देखो यहां पर हम इसका क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो कैल्शियम कितना हो जाएगा? कैल्शियम का एक परमाणु हो जाएगा और हाइड्रोक्साइड के कितने हो जाएंगे? दो। तो हाइड्रोक्साइड के हमने कितने लिख दिए? दो। और हमने देखा था कि जब हम बहुपरमाणु सूत्र लिखते हैं तो फिर हम दूसरे अणु को जिसकी अगर संयोजकता एक से ज्यादा है या जिसके अणु एक से ज्यादा है तो फिर उसको हम किसमें लिखेंगे? ब्रैकेट में। तो इसको हम कैसे लिखेंगे? CaOH2। इसको हम ऐसे नहीं लिख सकते CaOH2, क्योंकि यहाँ पर ऑक्सीजन का केवल कितना होगा? एक, कैल्शियम का कितना होगा? एक, एक, और हाइड्रोजन कितना हो जाएगा? दो। लेकिन यहाँ पर ऑक्सीजन कितना है? दो है, इस वजह से इसको हम ऐसे नहीं लिख सकते। ठीक है, इस बात को मैंने पीछे भी समझाया था और वही बात यहाँ पर लिखी हुई है कि ध्यान देने योग्य बात यह है कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का सूत्र CaOH2 है, न कि CaOH2। जब सूत्र में एक ही आयन के दो या उससे अधिक आयन मौजूद होते हैं तो हम उनके लिए किसका उपयोग करते हैं? कोष्टक का उपयोग करते हैं। तो यहाँ पर हाइड्रोक्साइड के दो आयन थे, इस वजह से हमने हाइड्रोक्साइड को किसमें लिखा? ब्रैकेट में लिखा है। तो उम्मीद करता हूं यह आपको अच्छे से समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं हम आणविक द्रव्यमान। तो जैसा कि नाम से पता चल रहा है आणविक द्रव्यमान, यानी कि एक यौगिक में जो अणु मौजूद है या जो परमाणु मौजूद है उन परमाणुओं का जो द्रव्यमान है, उन परमाणुओं के द्रव्यमान का योग क्या कहलाता है? आणविक द्रव्यमान। वही लिखे गए है कि किसी पदार्थ का आणविक द्रव्यमान उसके सभी संगठक परमाणुओं के द्रव्यमानों का क्या होता है? योग होता है। यानी एक यौगिक या पदार्थ जिन जिन परमाणुओं से मिलकर बना हुआ है उन सभी परमाणुओं के द्रव्यमानों के योग को उस तत्व या पदार्थ का क्या कहते हैं? आणविक द्रव्यमान कहते हैं। जैसे दूसरे शब्दों में इसको कहे, इस प्रकार यह अणु का सापेक्ष द्रव्यमान है जिसे परमाणु द्रव्यमान इकाई यू द्वारा व्यक्त किया जाता है। इसे दर्शाते किससे हैं? यू से दर्शाते हैं। चलिए हम उदाहरण के जरिए इसको समझते हैं। जैसे हमें जल के सापेक्ष आणविक द्रव्यमान का परिकलन करना है, तो जल किससे मिलकर बना है? हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से। तो सबसे पहले हम लिखेंगे कि हाइड्रोजन परमाणु का द्रव्यमान कितना होता है? एक यू, यानी एक परमाणु द्रव्यमान इकाई। फिर हम बात करें ऑक्सीजन की, तो ऑक्सीजन का द्रव्यमान कितना होता है? सोलह यू, ठीक है। फिर जल, अब जल में हाइड्रोजन के कितने परमाणु है? दो, और ऑक्सीजन का कितना है? एक परमाणु। तो इन सब, तो हाइड्रोजन के दो परमाणु का द्रव्यमान और ऑक्सीजन के एक परमाणु का द्रव्यमान, इन दोनों को हम क्या करेंगे? जोड़ देंगे। तो दो गुणा एक, क्योंकि हाइड्रोजन का द्रव्यमान कितना है? एक है, प्लस एक गुणा सोलह, सोलह किसका द्रव्यमान है? ऑक्सीजन का। तो दो एकम दो प्लस सोलह एकम सोलह, तो सोलह और दो कितना हो जाएगा? अट्ठारह परमाणु द्रव्यमान इकाई। यानी जल के एक अणु का द्रव्यमान कितना होगा? अट्ठारह यू होगा। उम्मीद करता हूं आणविक द्रव्यमान को ज्ञात करना आपको समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं, सूत्र इकाई द्रव्यमान। अभी हमने क्या देखा था? आणविक द्रव्यमान। अब हम देख रहे हैं सूत्र इकाई द्रव्यमान। किसी पदार्थ का सूत्र इकाई द्रव्यमान उसके सभी संघटक परमाणुओं के परमाणु द्रव्यमानों का क्या होता है? योग होता है। जैसा आणविक द्रव्यमान था वैसा का वैसा ही होता है सूत्र इकाई द्रव्यमान। तो फिर फर्क क्या है? फर्क केवल यह है कि सूत्र इकाई का दर परिकलन हम उसी प्रकार से करते हैं जिस प्रकार से हम क्या करते हैं, आणविक द्रव्यमान की गणना करते हैं। तो फर्क केवल यह है, फर्क यह है कि यहां पर हम पदार्थ के लिए सूत्र इकाई का उपयोग करते हैं जिसके संघटक क्या होते हैं? आयन होते हैं। यानी जहां पर हम पीछे इकाई के रूप में क्या लिखते हैं? सूत्र इकाई लिखते हैं। वही हम आणविक द्रव्यमान में क्या लगा रहे थे? यू लगा रहे थे। तो यहाँ पर हम क्या लगाएंगे? केवल सूत्र इकाई। जैसे उदाहरण के हम उदाहरण के जरिए समझते हैं। जैसे कैल्शियम क्लोराइड के सूत्र इकाई द्रव्यमान का परिकलन कीजिए। हमें किसके? कैल्शियम क्लोराइड के लिए सूत्र इकाई द्रव्यमान की गणना करनी है। तो सबसे पहले हम कहेंगे कैल्शियम क्लोराइड का सूत्र इकाई द्रव्यमान का सूत्र क्या है? सी ए सी एल टू है। ठीक है, अब कैल्शियम का द्रव्यमान कितना है? वो है चालीस यू. फिर क्लोरीन का कितना है? तो पैंतीस पॉइंट पांच यू. अब यहाँ पर कैल्शियम का एक परमाणु है और क्लोराइड के कितने हैं? क्लोरीन के दो है। तो हम इसको जोड़ देंगे तो चालीस गुणा एक प्लस पैंतीस पॉइंट पाँच गुणा दो, तो चालीस गुणा एक, क्योंकि कैल्शियम का एक परमाणु था और क्लोरीन के दो थे तो हमने दो से गुणा कर दिया। इन दोनों की जब हमने जोड़ की तो हमारे पास कितना आया? ये एक सौ ग्यारह यू. ठीक है, एक सौ ग्यारह यू या सूत्र इकाई। यही क्या हो जाएगा आपका सूत्र इकाई द्रव्यमान। सेम टू सेम आणविक द्रव्यमान है, बस केवल हम यहाँ पर आणविक द्रव्यमान की जगह क्या लिखेंगे? सूत्र इकाई लिखेंगे, बाकी सेम टू सेम है। आया समझ में? चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आपके सामने एक डायग्राम दिया हुआ है जिसमें कुछ चीजों को समझाया हुआ है। ये काफी इंपॉर्टेंट डायग्राम है, आपको अच्छे से समझना है। देखो क्या नाम है डायग्राम का, पहले मोल, आवोगाद्रो संख्या और द्रव्यमान के बीच में संबंध। यहाँ पर किस चीज के बीच में रिलेशन दिया हुआ है? मोल के बीच में, आवोगाद्रो संख्या के बीच में और द्रव्यमान के बीच में। अब ये मोल और आवोगाद्रो संख्या क्या होती है इसके बारे में अभी हम आगे बढ़ेंगे। तो देखें, कार्बन परमाणुओं का एक मोल, कार्बन परमाणु का जो एक मोल है वही 6.022 गुणा दस की घात तेईस कार्बन के परमाणुओं के बराबर होता है। और इसी 6.022 गुणा दस की घात तेईस को आवोगाद्रो संख्या कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आवोगाद्रो संख्या कहा जाता है। ठीक है, यानी कि एक मोल परमाणु का मान 6.022 गुणा दस की घात तेईस कण होता है। यह आपको ध्यान रखना है। क्या ध्यान रखना है? किसी भी परमाणु के एक मोल का मान 6.022 गुणा दस की घात तेईस के बराबर होता है, यानी एक मोल का मान आवोगाद्रो संख्या के बराबर होता है। इसके बराबर? आवोगाद्रो संख्या के बराबर होता है। ठीक है, आवोगाद्रो संख्या के बराबर होता है। वही अब कार्बन के एक मोल का द्रव्यमान कितना होता है? 12 ग्राम। इसका मतलब आप 12 ग्राम जो कार्बन है उस 12 ग्राम कार्बन में अणुओं की संख्या किसके बराबर होगी? एक मोल के बराबर। और एक मोल में कणों की संख्या किसके बराबर होगी? आवोगाद्रो संख्या के बराबर। हम कहें कि 12 ग्राम कार्बन में जो कणों की संख्या है वो किसके बराबर होगी? वो आवोगाद्रो संख्या के बराबर होगी। ठीक है, ऐसे भी हम कह सकते हैं। ठीक, इसी तरह हम बात करें हाइड्रोजन परमाणु के एक मोल, तो एक मोल में कणों की संख्या कितनी होगी? आवोगाद्रो संख्या के बराबर। और हाइड्रोजन के एक हाइड्रोजन परमाणु के एक मोल का द्रव्यमान कितना होता है? एक ग्राम। इसका मतलब एक ग्राम हाइड्रोजन में जो कणों की संख्या है वो आवोगाद्रो संख्या के बराबर होगी। इससे क्या पता चलता है? इससे यह पता चलता है कि किसी भी कण, चाहे वो परमाणु हो, अणु हो अथवा आयन हो, का जो एक मोल है उस एक मोल का मान उसमें क्या होगा? 6.022 गुणा दस की घात तेईस कणों के क्या होगा? बराबर होगा। अगर आप किसी परमाणु का एक मोल कह लें या उसके कणों की संख्या आवोगाद्रो संख्या के बराबर कह लें, दोनों ही एक ही बात है। या फिर हम कह लें कि उन कणों का जो सापेक्ष द्रव्यमान है वो सापेक्ष द्रव्यमान का मान या उस सापेक्ष द्रव्यमान में कणों की संख्या एक मोल अथवा आवोगाद्रो संख्या के बराबर होगी। आया समझ में? फिर अणुओं का एक मोल, तो अणुओं का एक मोल में भी कणों की संख्या आवोगाद्रो संख्या के बराबर होगी या फिर उसके आणविक द्रव्यमान के बराबर होगी। तीनों बात एक ही है। अगर हम किसी परमाणु के एक मोल की बात कर लें या आवोगाद्रो संख्या की बात कर लें या उसके आणविक द्रव्यमान की बात कर लें, तीनों ही का मान किसके बराबर होगा? आवोगाद्रो संख्या के बराबर होगा। आया समझ में? चलिए आगे बढ़ते हैं। मोल संकल्पना। अब समझते हैं कि आखिर ये मोल संकल्पना है क्या। तो मोल 6.022 गुणा दस की घात तेईस कणों का क्या है? एक समूह है।
जैसे हम बात करते हैं एक किलोग्राम की, तो एक किलोग्राम कितने ग्राम का समूह है? एक हजार ग्राम का समूह है। ठीक है, इसी तरह मैं बात करूं कि एक दर्जन, तो एक दर्जन कितने का समूह है? बारह का। ठीक है, तो यहां पर एक मोल है वो कितने कणों का समूह है? 6.022 गुणा दस की घात तेईस कणों का, यानी एक मोल अणु या एक मोल परमाणु का मान आवोगाद्रो संख्या के बराबर होगा। अगर हम बात करें कि एक मोल परमाणु बराबर कितने परमाणु या कण होंगे, तो वो 6.022 गुणा दस की घात तेईस होंगे। वही हम बात करें एक मोल अणु की, तो एक मोल अणु का मतलब है 6.022 गुणा दस की घात तेईस अणु। इसी तरह हम बात करें जैसे एक मोल ऑक्सीजन, तो एक मोल ऑक्सीजन का मान किसके बराबर होगा? आवोगाद्रो संख्या के बराबर होगा। इस आवोगाद्रो संख्या को आवोगाद्रो स्थिरांक भी कहते हैं। इसे दर्शाते किससे हैं? इसे एन जीरो से दर्शाते हैं। और इसका नाम किसके सम्मान में दिया गया था? तो इतालवी वैज्ञानिक एमिडियो आवोगाद्रो के सम्मान में दिया गया था। आया समझ में? तो उम्मीद करता हूं ये मोल संकल्पना आपको समझ में आई होगी कि एक मोल का मान आवोगाद्रो संख्या के बराबर हमेशा होता है। जब भी कहीं पर आपको एक मोल मिल जाए, इसका मतलब उसका मान आवोगाद्रो संख्या के बराबर है। एक मोल परमाणुओं का द्रव्यमान उनके ग्राम में तोलित परमाणु द्रव्यमान के बराबर होगा, या हम कह लें कि एक ग्राम, जैसे एक ग्राम ऑक्सीजन, तो एक ग्राम ऑक्सीजन का मान किसके बराबर होगा? आवोगाद्रो संख्या के बराबर होगा। ठीक है, जैसे हम बात कर लो एक ग्राम हाइड्रोजन की, तो इसका मान भी किसके बराबर होगा? आवोगाद्रो संख्या के बराबर होगा। तो सिंपली बात यही है कि एक मोल का जो मान है वो आवोगाद्रो संख्या के बराबर अथवा किसी परमाणु के एक ग्राम परमाणु द्रव्यमान के बराबर होता है। आया समझ में? आगे बढ़ते हैं हम मोलर द्रव्यमान। जैसा कि नाम से पता चल रहा है मोलर द्रव्यमान, तो मोलर द्रव्यमान किसी भी पदार्थ के एक मोल कणों के द्रव्यमान का क्या होता है? जोड़ होता है। अब देखो एक मोल कण, एक मोल कण का मतलब क्या है? आवोगाद्रो संख्या। ठीक है, तो इन कणों का जो द्रव्यमान होगा वही द्रव्यमान क्या कहलाता है? वही द्रव्यमान मोलर द्रव्यमान कहलाता है। आया समझ में? कि किसी परमाणु के एक मोल में जो कण मौजूद है उन कणों का जो द्रव्यमान है वही द्रव्यमान मोलर द्रव्यमान कहलाता है। यानी मोलर द्रव्यमान बराबर एक मोल पदार्थ कणों का द्रव्यमान। और एक मोल का मतलब कितना होता है? 6.022 गुणा दस की घात तेईस पदार्थ कणों का द्रव्यमान। आया समझ में? जैसे हम बात करो हाइड्रोजन का परमाणु द्रव्यमान कितना है? एक, एक इकाई है, तो इसका मोलर द्रव्यमान कितना हो जाएगा? एक ग्राम प्रति मोल। क्या हो जाएगा? एक ग्राम प्रति मोल हो जाएगा। फिर हम बात करो नाइट्रोजन का, तो नाइट्रोजन का परमाणु द्रव्यमान कितना है? चौदह यू, यानी चौदह इकाई, तो इसका मोलर द्रव्यमान कितना हो जाएगा? चौदह ग्राम पर मोल हो जाएगा। फिर सल्फर का मोलर द्रव्यमान कितना होगा? आठ गुना सल्फर के एक परमाणु का द्रव्यमान, तो सल्फर के एक परमाणु का द्रव्यमान कितना होता है? बत्तीस, तो एस एट का मोलर द्रव्यमान कितना हो जाएगा? दो सौ छप्पन ग्राम प्रति मोल हो जाएगा। ठीक इसी तरह HCl, HCl किससे मिलकर बना है? हाइड्रोजन और क्लोरीन से। तो हाइड्रोजन का मोलर द्रव्यमान प्लस क्लोरीन का मोलर द्रव्यमान, यहाँ पर सोलह लिखा है, गलत है, मोलर। तो हाइड्रोजन का मोलर द्रव्यमान प्लस क्लोरीन का मोलर द्रव्यमान, तो हाइड्रोजन का द्रव्यमान कितना होता है? एक ग्राम, और क्लोरीन का 35.5 ग्राम, तो दोनों की जोड़ कितनी हो जाएगी? 36.5 ग्राम पर मोल। उसके कुछ और आगे सूत्र दिए हुए हैं जो अभी हमने पढ़ा है उसके सूत्र देखो। अगर हमें मोल की संख्या ज्ञात करनी है तो दिया गया द्रव्यमान बटे में मोलर द्रव्यमान, यानी कि अगर हमें किसी तत्व के मोलों की संख्या ज्ञात करनी है तो उस परमाणु का द्रव्यमान बटे में उसका मोलर द्रव्यमान, उससे हमें क्या निकल जाएगी? मोल की संख्या। और अगर हमारे पास द्रव्यमान नहीं दिया हुआ है और कणों की संख्या दी हुई है तो फिर इस वाले सूत्र का उपयोग करेंगे, मोल की संख्या बराबर दिए गए कणों की संख्या बटे में आवोगाद्रो संख्या। आया समझ में? और इसी को हम ऐसे लिख सकते हैं एम अपॉन कैपिटल एम, यानी इन दोनों भागों को हम आमने सामने बराबर रख सकते हैं क्योंकि दोनों किसका मान है? मोल की संख्या का, तो इसको हम आमने सामने रख सकते हैं और यहाँ से हम किसी एक का मान निकाल सकते हैं। ठीक है, यानी कि देखो यहाँ पर ये दोनों भाग बराबर है तो इन दोनों का देखो ऐसे हम लिख सकते हैं, जैसे आप x, x बराबर y और कहीं पर लिखा होता है x बराबर z, तो हम इसको लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं? Y बराबर z लिख सकते हैं, क्योंकि x y के बराबर है और x z के बराबर है, इसका मतलब y भी किसके बराबर होगा? Z के बराबर होगा। वही बात यहाँ पर लिखी गई है। ठीक है, और इस प्रकार हम इस सूत्र, इन तीनों के सूत्र की मदद से हम मोलर द्रव्यमान की, मोलों की संख्या की या फिर कणों की संख्या या द्रव्यमान की गणना कर सकते हैं। और अगर हमें प्रतिशत निकालना है तो सिंपली हम क्या करेंगे, सौ से गुणा कर देंगे कि किसी यौगिक में मौजूद परमाणु का अगर हमें प्रतिशत निकालना है तो तत्व का द्रव्यमान बटे में उस यौगिक का द्रव्यमान गुणा सौ। आया समझ में? इन सूत्रों का उपयोग हम अगली क्लास में जब आपके चैप्टर के न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करेंगे तब मैं आपको इसको अच्छे से यूज करके बताऊंगा। तो उम्मीद करता हूं ये पूरा चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। अगर आपको क्लास पसंद आई है तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। इसके अलावा आप मुझे एफ बी, इंस्टाग्राम, ट्विटर और टेलीग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। और साथ ही आप हमारी वेबसाइट जो Govind lectures, Govind lectures 81 इस नाम से सर्च करके हमारी वेबसाइट पर भी हमें फॉलो कर सकते हैं, जहां आपको सभी प्रकार के नोट्स देने की हर संभव कोशिश की जाएगी। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।